नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? वानी प्लांट गार्डन में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज फ्रेंड्स मैं बात करने वाली हूँ कलांचे फ्लावरिंग प्लांट के ऊपर, जो कि विंटर का बहुत ही अच्छा ये फ्लावर प्लांट है। और जैसे ही सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं, इसमें अच्छी सी ग्रोथ होने लगती है और इसमें जो फ्लावरिंग बड्स इसमें आने लगते हैं। लेकिन जो फ्लावरिंग की बात करूँ तो जैसे कि इसकी जो फ्लावरिंग होती है, जनवरी, फरवरी और मार्च तक होती रहती है। अभी स्टार्टिंग फरवरी और लास्ट मार्च तक इसमें इसी तरीके से फ्लावर आते रहेंगे और जाते जाते सर्दियाँ जाते जाते इसमें मतलब बीज बनना स्टार्ट हो जाते हैं और फूल जो इनके होते हैं सूखने लगते हैं और नीचे से न्यू स्टेम्प आती रहती है, उसमें भी फूल आते रहते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा मतलब फ्लावरिंग प्लांट है। इस तरीके से बंचेस में खिलते हैं, देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, आप देख ही सकते हो। कलर की मैं बात करूँ तो ये वाला जो वैरायटी होता है फ्रेंड्स, इसमें एक ही कलर आते हैं। मुझे तो एक ही पता है, बाकी आप लोग को अगर जानते होंगे, देखे होंगे तो प्लीज़ बताइएगा। और एक हाइब्रिड वैरायटी आती है कलांचो की, जो कि उसमें तीन चार कलर आते हैं, जैसे कि येलो, पिंक, रेड आते हैं, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, ऑरेंज भी रहता है। और इनको ग्रो करने की बात करूँ तो ईज़िली इनको कटिंग से ग्रो किया जा सकता है। इनको लीफ से और स्टेम से दोनों से ग्रो कर सकते हैं। छोटी सी कोई भी स्टेम इसकी लगा दो, नई पुरानी कोई भी जगह इसमें ला के मिट्टी में से हम गाड़ देते हैं तो ये लग जाएगी। लगाने का कोई टाइम नहीं है, आप कभी भी इसकी कटिंग लगा दो लग जाती है। अभी ये चाहें तो अभी इसकी कटिंग और लगा सकते हैं, कहीं से भी छोटी सी कटिंग लग जाती है। और अभी जो टाइम चल रहा है कटिंग लगाने का बेस्ट टाइम है, आप लगा सकते हैं इसकी तो लग जाएगी। अगर ऐसे फ्लावर ही उससे वाली कटिंग ले लेंगे, फ्लावर लगे हुए हो स्टेम लगा के लगा देते हैं तो लग जाएगी, फ्लावर भी बने रहेंगे और प्लांट आपका तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट ईयर इसके लिए आप इसमें छोटी छोटी कटिंग लेकर बना लीजिएगा। इस तरीके से एक रो बना सकते हैं इसकी। तो मतलब बहुत ही खूबसूरत है। अगर गार्डन में इस तरीके के आप प्लांट ऐड करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हो। और मैं अपने इस प्लांट की बात करूँ, हमारे पास ये तीन चार साल से है। मैंने इसको छोटी सी कटिंग लाई थी बिल्कुल, और अभी देख सकते हो कितने मतलब हो गए हैं। मैंने चार पांच गमले में लगाए थे, लेकिन जब इसकी मैं विंटर की तैयारी कर रही थी तो सारे प्लांट हटा के मैंने इसे दो ही पॉट में रखे थे। और देखिए एक इसमें था, एक इसमें था। तो इनके पत्ते मतलब जब फ्लावरिंग आने थोड़ा सा रेड हो जाती हैं, लेकिन जब फ्लावर इसमें से हम हटा देते हैं, क्योंकि जैसे कि लास्ट मार्च में क्या होता है, सारे इनके फूल सूख जाते हैं, मुरझा जाते हैं, तो उनको हटाना पड़ता है। उसके बाद में बरसात में और बाकी टाइम इनकी जो लीव्स होती है अच्छे से हरी हरी बनी रहती है। वैसे तो ये एक सेकुलेंट प्लांट भी माना जाता है, अगर इनको हम कुछ दिन पानी नहीं देते हैं तो ये चलते रहते हैं, क्योंकि इनकी जो लीव्स होती है इसमें पहले से ऑलरेडी पानी होता है। और एक कटिंग थी मेरी ऐसे मतलब बंदरों ने उखाड़ के फेंक दी थी, गमले में पड़ा हुआ था, लेकिन उसमें भी अच्छे से फ्लावरिंग हो रही थी। तो मतलब आप जान सकते हो कितना हार्डी प्लांट है ये, इसको इसलिए हम किस तरीके से लगा सकते हैं, कटिंग से ही लगा सकते हैं। आप कहीं से भी कोई स्टैम्प इसे तोड़ लोगे तो लगा देंगे। मैं बताती भी कौन कहाँ से आपको कैसी स्टैम्प लेनी है जो लग जाएगी। आप देख सकते हैं इसमें छोटे छोटे भी फूल खिल रहे हैं और अभी मतलब फुल ब्लूम नहीं हुआ है, देख सकते हैं कुछ खिले हैं कुछ अभी बाकी हैं। उस टाइम की मैं बात करूँ, देखिए यहाँ से आप ले सकते हैं नोड, यहाँ पे नोड होता है, यही रूटिंग पॉइंट होता है इसका, तो वहाँ से तोड़ के आप लगा सकते हैं। और देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। लगाने की अगर मैं बात करूँ इसके लिए जो सॉइल मिक्स होती है वो आप आ, जो गार्डन सॉइल नॉर्मल होती है उसमें भी अगर लगा देंगे तो ईज़िली लग जाएगा। मैंने इसी पत्थर चट्टे का प्लांट इसी में उग गया था, इसको मैंने हटाने की भी कोशिश करी थी लेकिन देख सकते हैं <laughs> फिर से नई जगह से इसकी ग्रोथ होने लगी है, नई स्टैम्प आ गई है। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। वैसे कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, वैसे तो मेडिसिन प्लांट में आता है तो मैं इसे रहने दिया, मैंने कहा चलो ठीक है कोई नहीं। तो मैं इसकी सॉइल की बात करूँ तो नॉर्मल सॉइल में भी लगा सकते हैं, लेकिन पॉट में लगाते हैं तो फ्रेंड्स बेल्टन मिट्टी चाहिए होती, ज़्यादा बेल्टन नहीं बनानी है। बस आप एक हिस्सा गार्डन सॉइल ले लीजिए, एक हिस्सा आप गोबर की खाद या कोई जो बर्मी कंपोस्ट होता है या कुछ आप जो खाद ऐड करना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। और इन सबको मिला के आप लगा सकते हैं। रेत थोड़ा सा ऐड कर लीजिए क्योंकि मिट्टी आपकी अच्छे से बनी होगी ताकि जो हम पानी डालें वो नीचे से निकल जाए, नहीं तो क्या होता ऐसे मिट्टी हम बना लेते हैं तो कब कई कई जगहों पे ना चिकनी मिट्टी होती है जो कि पानी बिल्कुल नीचे सोख नहीं करता है। तो वेल्डेड मिट्टी मैं हमेशा बोलती हूँ बनाने के लिए, कोई भी प्लांट हो, चाहे इस कलांचुए का हो या फिर कोई और प्लांट हो, तो वेल्डेड मिट्टी हमेशा ही बनाइए ताकि मिट्टी वेल्डेड बनाने के लिए तो रेत ऐड करना ज़रूरी होता है हर मिट्टी में, ताकि उसकी जो ड्रेनेज है अच्छी से बनी रहे, मिट्टी की पानी न जमा हो, इसलिए मैं बोलती हूँ। तो अगर गमले में लगाते हैं तो वेल ड्रेन मिट्टी बनानी, उसकी ड्रेनेज अच्छी होनी चाहिए, इस तरीके से मिट्टी बनानी है। वैसे तो ये लग जाएगा, लेकिन चाहे अच्छा नहीं लगता ना कि पानी भरा हुआ है, थोड़ा सा मतलब दलदली टाइप की मिट्टी बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए, इस तरीके से बनानी है। और पानी की बात करूँ तो फ्रेंड्स मैंने स्टार्टिंग में बताया कि ये सकुलेंट प्लांट होता है, सकुलेंट वैरायटी का होता है। तो ऑलरेडी इसमें देखिए पत्तियाँ जो इसकी होती है थोड़ी सी मोटी होती हैं, पानी होता है तो ज़्यादा पानी की इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लेकिन हाँ, समय समय से मिट्टी में आप नमी बना के रखिए ताकि ये प्लांट अच्छे से चलता रहे। और अगर ऐसा करते हैं तो सालों साल, जैसे मेरे पास है तीन चार साल से, आपके पास भी ऐसे बना रहेगा। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ब्लूम हो रहा है अभी मेरे गार्डन में। और धूप की अगर मैं बात करूँ तो फ्रेंड्स जैसे सर्दियों वाला प्लांट है तो इनको जो सर्दियों वाली धूप होती है वो चाहिए होती है, ना कि जो गर्मियों में इनको तपती वाली धूप बिल्कुल नहीं चाहिए, क्योंकि सर्दियों वाली धूप इनको अगर अच्छी से मिलती है तो अच्छे से ब्लूम करेंगे। अगर अभी आपके गार्डन में है रखा ये प्लांट है तो उसमें ब्लूम नहीं हो रहा तभी इसको धूप में रख दीजिए, इनको अच्छी सी धूप मिलेगी तभी ये फ्लावरिंग करना स्टार्ट करेंगे। और गर्मी की अगर बात करूँ फ्रेंड्स, अगर क्योंकि गर्मी में आपको लोग को पता है टेम्परेचर कहाँ तक जाता है, तो उस टाइम पे आप इसको हटा के ऐसी जगह पे रख दें जहाँ पर इनको इवनिंग की या फिर मॉर्निंग की जो धूप मिलती है वो मिल सके। इस तरीके से रखेगा प्लांट को। और जैसे सर्दियाँ आती हैं, जैसे कि सितंबर अक्टूबर आता है उस टाइम पे इसकी अच्छी से प्रूनिंग कर दीजिए। आप चाहें तो उस टाइम पे इसकी कटिंग भी लगा सकते हो और रिपोर्ट भी कर सकते हो उस टाइम पे, ताकि इस टाइम पे अच्छे से ब्लूम कर सके। तो फ्रेंड्स आज की थी मेरी वीडियो, आप लोगों को कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye and take care.